Fibroid क्या होते हैं और Fibroid क्यों होते हैं? क्या ये एक सीरियस बीमारी है? क्या Fibroid कैंसर होते हैं? क्या Fibroid दवाइयों से ठीक हो सकते हैं? कि Fibroid के लिए सर्जरी ही चाहिए? आ, क्या Fibroid के चलते प्रेगनेंसी होने में प्रॉब्लम हो सकता है? आज इन सभी प्रश्नों का उत्तर मैं इस वीडियो के माध्यम से दूंगी। मैं Dr. Namrata Seth, गायनोकोलॉजिस्ट हूँ। तो Fibroid एक स्मूथ मसल ओवरग्रोथ होती है, एक बहुत साधारण सा ट्यूमर होता है और Fibroid कैंसर नहीं होता है, ये कोई सीरियस बीमारी नहीं होती है। इसको हम मायोमा या लियोमायोमा बोलते हैं। ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है और लगभग 25 से 30 परसेंट महिलाओं में मिलता है। Fibroid क्यों होते हैं? Fibroid बेसिकली मोस्टली देखा गया है कि Fibroid अगर मदर को है तो उनके बच्चों को भी Fibroid हो जाता है फीमेल्स में, तो ये जेनेटिक कारण भी है। किसी पेशेंट का जब एस्ट्रोजन लेवल हाई होता है, यानी वेट अगर सपोज उनका प्लस साइड में है तो उसमें भी Fibroid बहुत कॉमन है। और Fibroid बेसिकली अगर प्रेगनेंसी होती है तो Fibroid का साइज़ बढ़ जाता है, वैसे ही मेनोपॉज होता है तो Fibroid का साइज़ कम हो जाता है। सिमिलरली जो patient oral contraceptive pill use करते हैं उसमें Fibroid कम देखा गया है। जो पेशेंट्स जिसमें विटामिन डी डेफिशिएंसी होती है उसमें Fibroid ज़्यादा पाया जाता है। जो पेशेंट स्मोक करते हैं या अल्कोहल लेते हैं उनमें भी Fibroid ज़्यादा मिलते हैं। अब हर Fibroid क्या सिम्टम प्रोड्यूस करता है? तो Fibroid जो होता है मोस्टली एसिम्टोमेटिक रहता है। symptoms डिपेंड करता है कि Fibroid का साइज़ कहाँ है, कितना बड़ा है, Fibroid की लोकेशन क्या है। अब Fibroid सीडलिंग Fibroid भी हो सकते हैं, साइज़ बहुत ही छोटा हो सकता है, मटर के दाने जैसा भी हो सकता है, या बहुत बड़ा हो सकता है कि पूरा ही पेट में Fibroid ही हो, मतलब इतना बड़ा साइज़ का भी हो सकता है। तो Fibroid के जो symptoms है डिपेंड करते हैं साइज़। अगर बड़ा Fibroid होता है तो वो pelvic pain, pressure symptoms produce कर सकता है। छोटा Fibroid कभी-कभी बिल्कुल ही एसिम्टोमेटिक होता है, पर अगेन डिपेंड करता है कि Fibroid की लोकेशन क्या है। अब Fibroid जो है तीन तरह से मिल सकते हैं, या तो वो यूट्रस के अंदर वाली परत में डेवलप होते हैं जिसको हम सबम्यूकोजल Fibroid बोलते हैं, या यूट्रस के बीच वाली परत में हो सकता है जिसको हम इंट्राम्यूरल Fibroid बोलते हैं, या Fibroid कभी-कभी आउटर लेयर में यूट्रस के डेवलप होता है जिसको सबसिरोजल Fibroid बोलते हैं। तो इन डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन के हिसाब से भी Fibroid के सिम्टम हो सकते हैं। अगर Fibroid अंदर की परत में होता है जिसको सबम्यूकोजल Fibroid बोलते हैं तो वो मोस्टली एसिम्टोमेटिक होते हैं, मोस्टली उनके symptoms ज़्यादा होते हैं। छोटा साइज़ भी होगा तो भी वो सिम्टम ज़्यादा प्रोड्यूस कर सकता है और ऐसे में पेशेंट को treatment की ज़रूरत पड़ती है। अगर Fibroid आउटर लेयर में होते हैं तो वो बड़ा साइज़ का भी हो जाता है तब भी पेशेंट को कई बार पता नहीं चलता, और वो एक कभी-कभी पेशेंट जब अल्ट्रासाउंड के लिए जाते हैं, ऐसे ही रूटीन अल्ट्रासाउंड हेल्थ चेकअप के लिए कराते हैं तो पता चलता है कि बहुत ही बड़ा Fibroid का उसमें साइज़ था। तो ये इसलिए depending on the location symptoms हो सकते हैं। सबम्यूकोजल में छोटा Fibroid भी बहुत बड़े symptoms प्रोड्यूस कर सकता है और जो सबसिरोजल Fibroid होते हैं उसमें बहुत बड़ा Fibroid होकर भी symptoms बहुत ही कम हो सकते हैं।
अब Fibroid के symptoms क्या क्या हो सकते हैं? तो मोस्टली Fibroid एसिम्टोमेटिक हो सकता है या Fibroid के कभी कभी जो मोस्ट कॉमन सिम्टम है वो है ब्लीडिंग। हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग हो सकती है Fibroid के चलते और वो ब्लीडिंग कभी कभी बहुत लंबा चल सकता है, कभी कभी ब्लीडिंग पंद्रह से बीस दिन भी चल सकती है, क्लॉट भी पेशेंट पास कर सकता है और इतनी हैवी ब्लीडिंग होती है कि पेशेंट को उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा ब्लड लॉस होके एनीमिया भी हो सकता है। तो ब्लीडिंग सबसे जो मोस्ट कॉमन सिम्टम है। उसके अलावा जो है पेल्विक पेन कर सकता है Fibroid, because अगर Fibroid का साइज़ बहुत बड़ा है तो वो नीचे नीचे की तरफ प्रेशर डाल के पेल्विक पेन, पेशेंट को बैक एक ये प्रॉब्लम करा सकता है। इसके अलावा अगर साइज़ बड़ा होता है तो वो आगे पेशाब की थैली में जोर डालने की वजह से पेशेंट को बार बार यूरिन symptoms आ सकते हैं कि बार बार यूरिन का अर्ज होता है या फिर यूरिन में रुकावट भी हो सकती है कई बार। और कभी-कभी जब Fibroid पीछे की तरफ प्रेशर डालता है तो पेशेंट को पॉटी में भी प्रॉब्लम हो सकती है, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है। कभी-कभी Fibroid के चलते पेशेंट कंसीव करने में भी उनको प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कि मैंने बताया सब म्यूकोजल Fibroid होते हैं, वो छोटे साइज़ के भी होते हैं, फिर भी उसमें कई बार पेशेंट कंसीव नहीं कर पाता। इसके अलावा जो Fibroid है, कभी-कभी प्रेगनेंसी हो जाती है Fibroid के साथ, लेकिन वो कॉम्प्लिकेशन हो जाते हैं, जैसे कि अबॉर्शन के रिस्क बढ़ जाते हैं, बेबी की ग्रोथ कम हो जाती है, आईयूजीआर बेबी होते हैं Fibroid के साथ, या फिर पेशेंट को जो है प्रीटर्म पेन शुरू हो जाता है, या because of fibroid location baby की जो है एबनॉर्मल पोजीशन होती है और बेबी ब्रीच पोजीशन में भी मिल सकते बन, आ, मतलब प्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये सब तो symptoms हुए Fibroid के। अब Fibroid डायग्नोज कैसे करते हैं? तो पहला है एसिम्टोमेटिक होता है Fibroid का, तो कभी कभी हमने अल्ट्रासाउंड कराया तो भी Fibroid मिल सकते हैं। इसके अलावा अल्ट्रासाउंड फाइंडिंग के में आ, आ, ए, भी Fibroid जो है हमें डायग्नोज होते हैं जब ऐसे रूटीन एग्जामिनेशन के लिए गए, या तो कभी-कभी हमने पेशेंट को symptoms हुए हैवी ब्लीडिंग और हमने अल्ट्रासाउंड किया तो डायग्नोसिस बनता है कि अच्छा इसको फाइब्रॉइड्स है। कई बार हमें एमआरआई भी कराना पड़ता है Fibroid की लोकेशन नंबर जानने के लिए, और आ, किसी कभी-कभी सिर्फ क्लिनिकल एग्जामिनेशन से एब्डोमिनल लंप अगर मिलता है तो वो Fibroid हो सकता है। इस तरह से हम by clinical examination, by ultrasound और बाय एमआरआई Fibroid की डायग्नोसिस बना सकते हैं। अब Fibroid का treatment पार्ट, तो treatment जो होता है मोस्टली अगर Fibroid एसिम्टोमेटिक है तो कोई treatment की ज़रूरत नहीं, बट अगर Fibroid सिम्टोमेटिक है, सिम्टोमेटिक मतलब अगर पेशेंट को हैवी ब्लीडिंग हो रहा है, पेशेंट को पेन हो रहा है, तो depending on the symptoms patient का treatment किया जाता है। अगर हैवी ब्लीडिंग है तो फिर हमें Fibroid के चलते हीमोस्टेटिक एजेंट देना पड़ता है, जैसे कि ट्रेनेक्सामिक एसिड होता है वो देते हैं, उससे पेशेंट की ब्लीडिंग 20 से 30 परसेंट कंट्रोल हो जाती है। कई बार पेन के लिए हमें जो है एनसेड्स देना पड़ता है, मेफेनेमिक एसिड होती है, उससे पेन और ब्लीडिंग दोनों कंट्रोल हो जाता है। बट अगर पेशेंट को कोई सिम्टम नहीं है तो Fibroid का कोई treatment करने की ज़रूरत नहीं है। कई बार Fibroid जो है बहुत जल्दी ग्रो कर जाते हैं, तो अगर फास्ट ग्रोइंग Fibroid है तो उसका treatment रिक्वायर्ड है। बट अगर Fibroid बहुत ही छोटा है और कोई सिम्टम नहीं कर रहा तो उसका कोई treatment की ज़रूरत नहीं है। अगर Fibroid फाइव सेंटीमीटर से कम है और कोई सिम्टम नहीं कर रहा है तो उसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर सिम्टोमेटिक है तो उसका treatment रिक्वायर्ड है। और Fibroid के लिए जो बेसिकली अगर कभी पेशेंट प्रेगनेंसी प्लान कर रहा होता है और Fibroid अगर बाहर की तरफ लोकेटेड है, कोई सिम्टम नहीं प्रोड्यूस कर रहा तो उसको छोड़ा जा सकता है। बट अगर Fibroid अंदर की तरफ लोकेटेड है, सबम्यूकोजल Fibroid है और कंसीव करने में प्रॉब्लम कर रहा है तो ऐसी कंडीशन में Fibroid को निकालना पड़ सकता है। आ, इसके अलावा जो है बेसिकली Fibroid कभी भी दवाइयों से श्रिंक नहीं होता, वो सिर्फ हम उसका सिम्टोमेटिक treatment कर सकते हैं। दवाइयों से सिर्फ सिम्टोमेटिक treatment है। Fibroid जो है उसको निकालना ही पड़ता है अगर वो ज़्यादा सिम्टम प्रोड्यूस कर रहा है या साइज़ बहुत बड़ा है या Fibroid जो है प्रेगनेंसी होने में उसकी वजह से अबॉर्शंस हो रहे हैं, रिकरेंट अबॉर्शन हो रहा है या प्रीटर्म पेन हो रहा है, पेशेंट को बार बार प्रेगनेंसी फेलियर हो रही है, ऐसी कंडीशन में Fibroid को निकालने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो जो इन्वेजिव जो सर्जिकल ऑप्शन है हमारे पास दो होते हैं, या तो वो हम ये कर सकते हैं कि सिर्फ Fibroid को निकालें जिसको हम मायोमेक्टमी बोलते हैं, और ये लेप्रोस्कोपी द्वारा की जा सकती है। अगर ये तब करने की ज़रूरत पड़ती है जब साइज़ काफ़ी बड़ा हो या Fibroid सबम्यूकोजल हो। दूसरा जो होता है अगर पेशेंट फैमिली प्लान कर रहा हो तो भी हमें मायोमेक्टमी करनी होती है। अगर पेशेंट की फैमिली कंप्लीट हो गई है, Fibroid बहुत जल्दी ग्रो कर रहे हैं, Fibroid का साइज़ बहुत बड़ा है, तो ऐसी कंडीशन में हम पूरा ही बच्चेदानी को निकालते हैं और इसको हम लेप्रोस्कोपी कर सकते हैं और लेप्रोस्कोपिक हिस्टेरेक्टोमी के द्वारा पूरा Fibroid के साथ बच्चेदानी भी निकाल सकते हैं। पर जो पेशेंट कंसीव करना चाहता है उसके लिए हम मायोमेक्टमी करते हैं। इसके अलावा जो नॉन इन्वेजिव और treatment है वो है एम्बोलाइजेशन। एम्बोलाइजेशन में ये करते हैं कि जो यूट्रस की ब्लड सप्लाई है उसमें हम एम्बोलाई जो है जेल फोम डाल देते हैं उस कैथेटर के थ्रू, जिसकी वजह से ब्लड सप्लाई कम हो जाती है तो Fibroid भी श्रिंक हो जाता है। ये 70 टू 80 परसेंट इफेक्टिव है, बट ये treatment उनके लिए है जिनकी फैमिली कंप्लीट हो गई है। जिनकी फैमिली कंप्लीट नहीं हुई है उनमें ये treatment ठीक नहीं है। इसके अलावा प्रेगनेंसी में भी Fibroid जो है कॉम्प्लिकेशन कर सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया वो अबॉर्शन करा सकते हैं, प्रीटर्म पेन करा सकते हैं और उसकी वजह से आईयूजीआर हो सकता है, बेबी की ग्रोथ कम हो सकती है। इसके अलावा जो है ब्रीच प्रेजेंटेशन हो सकता है। और कई बार पेशेंट अगर प्रेगनेंसी प्लान करना चाहे तो पेशेंट कंसीव नहीं कर पाता because Fibroid की लोकेशन इस ऐसी जगह पे होती है, तो इन कंडीशन में Fibroid का treatment की ज़रूरत पड़ती है। और इसके अलावा जो है Fibroid अगर एसिम्टोमेटिक है तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं, सिम्टोमेटिक Fibroid का ही treatment ज़रूरत है। Fibroid कोई सीरियस बीमारी नहीं है और ना ही वो कोई सीरियस कैंसर है, वो एक बिनाइन ट्यूमर होता है, बहुत कॉमन है। अगर 10 में से तीन महिलाओं को ये पाया जाता है तो इससे Fibroid अगर अल्ट्रासाउंड में डायग्नोस होता है तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। और अपने अगर ऐसा कुछ डायग्नोसिस मिलता है तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से इसके लिए सलाह लेनी चाहिए। और अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल में मैसेज में आप पूछ सकते हैं क्वेश्चंस। इसके अलावा मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you.